देखिए, मैं रामबाबू शर्मा, जिला अध्यक्ष, उत्तर प्रदेश राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद से हूँ।
अगर आप हैं बारहवीं पास या हैं ग्रेजुएट तो कोई ऐसा कोर्स करें जिससे मिल सके आपको नौकरी। इसके लिए आज ही ज्वाइन कीजिए M I M T institute Shaukat Ali road near H D F C bank Rampur.
आज हमारी अंबेडकर पार्क में एक बैठक हमने कोर ग्रुप की आयोजित की है। इसके कई हमारे उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य तो यही कि जो हमारा पुरानी पेंशन बहाली को लेकर के जो मुद्दा शुरू से गरमाया हुआ था, वो आज भी अभी शांत नहीं हुआ है। इन नई सरकार से हमें कुछ आशाएँ जगी हैं कि शायद ये हमारी पुरानी पेंशन नीति बहाल पे कुछ सार्थक निर्णय लेगी। तो इसलिए चूँकि हमने बोर्ड की चोट दे करके इसको एहसास तो कर्मचारियों की ताकत का करा दिया है, जो हमारे पूरे प्रदेश में 80 सीटों का ये दावा कर रहे थे, हमने केवल इनको 33 सीटों पर समेट कर रख दिया है। तो कर्मचारियों की ताकत का ये वजूद था वो, जो कि ये कर्मचारी ने अपनी ताकत का एहसास करा करके इसको बोर्ड की चोट दी है। यदि सरकार हमारी शीघ्र समय पुरानी पेंशन नीति को बहाल नहीं करती है तो कर्मचारियों के मुद्दे अभी भी वही हैं। हम आंदोलन करने के लिए फिर सड़कों पर उतरेंगे, एक बार फिर इसको एहसास कराएँगे कि देखिए कर्मचारियों की वो ताकत है कि आपको आपके बैकफुट पर आने के लिए मजबूर करेंगे। इसलिए हमारी एक ही रिक्वेस्ट है कि भाई हमारी पुरानी पेंशन नीति बहाल कर दो। देखिए इन राजनेताओं को शर्म आनी चाहिए, खुद पाँच पाँच पेंशनें लेकर के कर्मचारी की साठ साल सेवा के बाद भी एक पेंशन जो मूलतः हमारा अधिकार है, जिसके बदौलत हमारे परिवार चलते हैं, हमारे बच्चों का एक सहारा है, बुढ़ापे का एक सहारा है, वो भी इन्होंने छीन ली है, जो कि बहुत शर्मनाक स्थिति है। देखिए, हमारे तो पूरे प्रदेश में, पूरे प्रदेश में लाखों कर्मचारियों का मुद्दा है, जो हम एनपीएस से इन्होंने जोड़ रखा है, जबरन हम पे थोप रखा है। हमारी पुरानी पेंशन नीति को इन्होंने 2004 में जो बंद किया था, ये बहुत ही असहनीय और ऐसा दर्द है जो कर्मचारी सह नहीं पा रहा है।
बैठक कल के क्या निर्णय रहा?
देखिए, इस बैठक में हमने दो मुद्दों पर चर्चा की है। एक तो पुरानी पेंशन नीति बहाल को लेकर के, दूसरा मुद्दा आज हमारा जो था वो विशेष तौर से ये था कि प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा जो हमारा सबसे छोटा संवर्ग है, सफाई कर्मचारी संगठन ग्राम पंचायत विभाग से, इन लोगों ने उसको पूरी तरह से प्रताड़ित और त्रस्त कर रखा है। मानवीय सारी हदें पार कर दी हैं प्रशासनिक अधिकारियों ने। आज हमने उस पर भी चर्चा की है कि यदि शीघ्र ही 280 कर्मचारी लगभग इन्होंने बिना किसी संवैधानिक रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के बाद भी अपनी मनमानी करते हुए जो राज्य के अपने राज्य जिला स्तरीय अधिकारी हैं उनके साथ और इसके अलावा जो राजनेताओं को, राजनेताओं के साथ इन्होंने लगा रखे हैं, हमारी पुरजोर मांग है कि आप हमारे उन कर्मचारियों को वापस करें, अन्यथा की दृष्टि में इस संगठन को किसी भी हद तक जाना पड़ेगा। इन्होंने एक और गलत काम किया है। अभी आचार संहिता में हमारे कई कर्मचारियों का इन्होंने अभी आचार संहिता का खुल्लम खुल्ला उल्लंघन करते हुए जो 10 मई को स्थानांतरण किए हैं वो वापस करें। और हमने इसी विषय में माननीय मुख्य विकास अधिकारी महोदय से, जिलाधिकारी को, मुख्य आप रूप से हमने मंडलायुक्त को कहा है कि आप हमारी त्रिपक्षीय वार्ता कराएं। यदि ये वार्ता के लिए तैयार होते हैं तो कर्मचारी अपनी मांग पे पुनः वापस आएंगे, अन्यथा की दृष्टि में कर्मचारी को किसी भी हद तक जाना पड़ेगा। इसके लिए जिला प्रशासन स्वयं जिम्मेदार होगा।